नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के नए वीडियो में, जिसमें हम आज कोई स्पेशल बनाने वाले हैं। आज हम बनाने वाले हैं IoT based smart irrigation system, या फिर उसका दूसरा नाम हो सकता है वेदर स्टेशन। IoT यानी इंटरनेट पर काम करने वाला ये प्रोजेक्ट है, जिसमें हम इंटरनेट के जरिए डेटा को मॉनिटरिंग करेंगे। तो इसमें हम क्या करेंगे, पौधों, पेड़ पौधों में, फील्ड में पानी देने के लिए एक डिस्टेंस कम्युनिकेशन सिस्टम जो इंटरनेट पर काम करता है वो बनाएंगे। तो उसमें बहुत सारे सेंसर्स लगे होंगे जो हमें वहाँ के temperature, humidity, मॉइस्चर, ये सारी चीजों को बताएंगे। तो उसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, सबसे पहले उसको हम देख लेते हैं। टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी, इनके लिए हम यूज़ करेंगे डी एच टी इलेवन। इस एक मॉड्यूल में ही टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी दोनों का हमें कमांड मिल जाता है। उसके बाद हम यूज़ करेंगे रेन सेंसर। जब भी इसमें रेन ड्रॉप्स पड़ते हैं तो इसमें जो है ये कंडक्टिव वायर, इसके बीच में रेजिस्टेंस कम हो जाता है। उससे होता क्या है, हमें जो आउटपुट मिलता है, हमें यहाँ पर जो एक छोटा सा सर्किट दिखाई दे रहा है उससे हमें आउटपुट मिल जाता है। एक्चुअल में ये जो मॉड्यूल है L M three nine three comparator I C इसमें लगा हुआ है। ये एक वोल्टेज कंपैरेटर आईसी है। जब भी इसमें रेन ड्रॉप होता है तब इसका जो सिग्नल है वो एम्पलीफाई होकर हमें यहाँ पे मिल जाता है। और वैसे ही है हमारे पास ये moisture sensor, soil moisture sensor. जहाँ भी सॉइल होता है, मिट्टी होता है, वहाँ पर हम इसको अपने गमले में या फील्ड में इसको लगा देते हैं और वैसे ही हमें रेजिस्टेंस कम होता हुआ नजर आता है जब भी इसमें मॉइस्चर दिखाई देते हैं, और आउटपुट हमें वैसे ही इस मॉड्यूल में मिल जाता है। आउटपुट को देखने के लिए हम वहीं पे अपने प्रोजेक्ट में एक एलसीडी यूज करेंगे जो हमें temperature, humidity, मॉइस्चर, इन सब का जो है ये डिस्प्ले के फॉर्म में इसमें दिखाएगा। दोस्तों डिस्प्ले में बहुत सारे वायर्स लगाने पड़ते हैं। सीरियल टू पैरेलल कन्वर्टर वाला एक सीरियल एलसीडी मॉड्यूल आता है, इसको आप यूज कर सकते हैं इस एलसीडी के साथ, जिससे हमें सिर्फ दो ही वायर एसडीए यानी सीरियल डेटा और सीरियल क्लॉक एससीएल का यूज करना पड़ेगा। सिर्फ इसको आई टू सी कम्युनिकेशन के नाम से जानते हैं। अब हमें एक वाईफाई डेवलपमेंट बोर्ड चाहिए। तो सबसे ज्यादा जो है लोग यूज करते हैं ये नोड एमसीयू बोर्ड। आप चाहे तो नोड एमसीयू बोर्ड यूज कर सकते हैं, ये एक वाईफाई डेवलपमेंट बोर्ड है, या फिर आप E S P thirty two use कर सकते हैं। लेकिन मैं आज इन दोनों के जगह पे एक नया मॉड्यूल, इसको भी कुछ लोग यूज़ करते हैं, ये है WeMos D1 के नाम से आता है। ये भी एक वाईफाई डेवलपमेंट बोर्ड है। तो आप चाहे तो node M C U E S P thirty two use कर सकते हैं, लेकिन मैं इसका यूज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं कि Arduino ऊनो की तरह इसमें पहले से इसमें लगे हुए हैं कनेक्शन के लिए, जिसमें हम जंपर वायर्स को आसानी से अपने सेंसर के साथ लगा सकते हैं, इसीलिए मैं इसको यूज़ करूंगा। और साथ में देख सकते हैं इसमें पावर सप्लाई का भी अच्छा इसमें दिया हुआ है, यहाँ पाँच वोल्ट का भी दे सक-, देख सकते हैं और यहाँ पे बारह वोल्ट का भी पावर सप्लाई दे सकते हैं। प्लांट में watering के लिए यानी पानी देने के लिए हमें इस टाइप का एक पंप चाहिए होता है।
वैसे ये छोटा पंप है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं निकलेगा। अगर आपको फील्ड में अप्लाई करना है, ज़्यादा पानी चाहिए तो आपको इस तरह का कूलर पंप यूज़ करना चाहिए। ये मैं एक कूलर पंप यूज़ कर रहा हूँ जो एसी सप्लाई पे काम करता है। अब एसी सप्लाई पे काम करेगा तो उसके लिए हमें एक स्विचिंग रिले चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, एक रिले मॉड्यूल यूज़ करूँगा। ये एक पाँच वोल्ट का रिले मॉड्यूल है। वैसे तो पंप को हमें अपने मोबाइल से ही ऑन ऑफ करना है IoT के जरिए, लेकिन हम फील्ड में भी एक पंप को ऑन ऑफ करने के लिए ये इस छोटा सा स्विच है अपना पुश बटन, इसको यूज़ करेंगे ताकि फील्ड में ही मोटर को जो पंप है उसको ऑन ऑफ कर सकेंगे। इसके साथ हमें एक पुल अप रजिस्टर लगाना पड़ेगा, तो मैं दस किलो ओम वाला एक रजिस्टर यूज़ करूँगा। ये साथ में मैं एक बारह वोल्ट का पावर सप्लाई यूज़ करूँगा। पाँच वोल्ट से लेकर बारह वोल्ट कोई भी आप डीसी पावर सप्लाई यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया, मैंने WeMos D1 वाला जो मॉड्यूल है ये अपने डेवलपमेंट में उसको यूज़ कर रहा हूँ, जहाँ पर इसको लगाने के लिए पावर सप्लाई देने के लिए इसमें पहले से ही पिन मौजूद है, तो मेरे लिए ये अच्छा सुविधा हो जा रहा है।
तो आपने देख लिया कि हमें कौन कौन सा सामान चाहिए। एक बार आप फिर से देख सकते हैं कि जो जो हमें सामान चाहिए, जो जो हमें डेवलपमेंट बोर्ड कंपोनेंट्स चाहिए, वो सब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इसको बनाने के लिए आप इसको अरेंज कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
अब हमें सारे कंपोनेंट्स को इस सर्किट डायग्राम के हिसाब से जोड़ लेना है। चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें या फिर डिस्क्रिप्शन में इसको डाउनलोड करने का लिंक मैं आपको दे दूंगा। उसके बाद हम जाएंगे अपने ब्राउज़र में और वहाँ पर Blynk dot I O पे जाएंगे और वहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड से आपको पहले रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद इस टाइप का आपको विंडो देखने को मिलेगा। वहाँ पर आपको प्रोफाइल में जाएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप यहाँ पर डार्क मोड भी सिलेक्ट कर सकते हैं। डार्क मोड मुझे बहुत पसंद है क्योंकि इसमें आंखों पर इफेक्ट नहीं आता है। और यहाँ पर आपका डेवलपर मोड जो है वो ऑन रहना चाहिए। तो यहाँ पर हम जाएंगे टेम्पलेट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ भी टेम्पलेट दिखाई नहीं दे रहा है, तो यहाँ न्यू टेम्पलेट पे हम सिलेक्ट करेंगे। तो उसके बाद हमें अपने प्रोजेक्ट का नाम, उसको पहले यहाँ पर नाम रख लेना है। तो मैं नाम रख लेता हूँ smart irrigation system. और यहाँ पर hardware जो ले रहा हूँ मैं E S P thirty two या कोई सा भी आप ले सकते हैं, E S P eight two double six. तो जैसे कि मैं ले रहा हूँ WeMos D1, वो भी E S P eight two double six series का है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे E S P eight two double six को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और कनेक्शन टाइप तो वाईफाई रहेगा और यहाँ पर मैं डन कर लूँगा। कनेक्शन टाइप जो है वो आपको हमेशा वाईफाई रहना चाहिए। अब देखिए मेरा एक टेम्पलेट क्रिएट हो चुका है। अब हम डेटा स्ट्रीम क्रिएट करेंगे, उसके लिए डेटा स्ट्रीम में जाएंगे और यहाँ पर न्यू डेटा स्ट्रीम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम वर्चुअल पिन क्रिएट करेंगे। वर्चुअल पिन, और सबसे पहले हम एक वर्चुअल पिन क्रिएट कर रहे हैं।
तो वर्चुअल पिन जो होता है वो आपका डिजिटल पिन से अलग होता है। डिजिटल पिन जो होता है सीधा सीधा hardware का पिन होता है, इसलिए हम यहाँ वर्चुअल पिन क्रिएट कर रहे हैं जिससे हम आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो ये पहला जो पिन है वो ऑन का है, पंप को ऑन करने के लिए उसका नाम रख लिया हमने ऑन, और जो भी ज़ीरो वर्चुअल पिन है उसको हमने सिलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर पहला जो है वो ऑन का हमने क्रिएट कर लिया है। और फिर से ऑफ के लिए एक नया डेटा स्ट्रीम क्रिएट करेंगे, वही वर्चुअल पिन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर नाम रख लेंगे ऑफ, और वर्चुअल पिन भी वन पे इस पर सिलेक्ट किया है हमने। वैसे ही हम और डेटा स्ट्रीम क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे जो हम एक और वर्चुअल पिन we to को यूज़ कर रहे हैं जो पंप को होगा, पंप का ये एलईडी इसके लिए हमने सिलेक्ट किया है। और मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू भी आप देख सकते हैं वन, ज़ीरो और वन को। तो जैसे जैसे मैं यहाँ पर क्रिएट कर रहा हूँ वर्चुअल पिन, वैसे ही आपको क्रिएट करते रहना है। तो आपको ये आगे पता चलेगा कि मैं ये क्या कर रहा हूँ, कितना, जैसे कि यहाँ पर मॉइस्चर एलईडी, उसके लिए मैंने यहाँ पर वर्चुअल पिन क्रिएट कर रखा है बी थ्री पर। और, और एक डेटा स्ट्रीम क्रिएट कर रहा हूँ मैं। एक मैंने मॉइस्चर कर लिया था, अब मैं रेन का कर रहा हूँ, रेन एलईडी। यहाँ पर रेन सेंसर में लगाया था, इसलिए रेन का इंडिकेशन के लिए रेन एलईडी का ये मैंने वर्चुअल पिन क्रिएट किया। तो एक और क्रिएट करेंगे यहाँ पे। दोस्तों धीरे धीरे आप देखेंगे कि मैं किस तरह से वर्चुअल पिन क्रिएट कर रहा हूँ, हर एक डेटा स्ट्रीम अलग अलग क्रिएट कर रहा हूँ, वो सब आपको आगे पता चलेगा कि प्रोसेस क्या है। तो यह डेटा टाइप मैं डबल ले रहा हूँ ह्यूमिडिटी के लिए वर्चुअल पिन भी फाइव पे, और यहाँ पे मैं यूनिट जो है परसेंट क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पे डेसिमल के बाद मुझे अगर चाहिए तो वहाँ पर डबल हैश करेंगे, यहाँ पर मुझे एक ही वैल्यू चाहिए, मैंने डेसिमल के बाद कोई वैल्यू नहीं चाहिए। और मिनिमम और मैक्सिमम जो है हंड्रेड, जीरो से लेकर हंड्रेड तक रहेगा। चाहे तो आप यहाँ पर कलर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ह्यूमिडिटी के लिए ये वाला कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप चाहें तो नहीं भी करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ह्यूमिडिटी का हमने कर लिया था। एक और वर्चुअल पिन क्रिएट करते हैं टेम्परेचर के लिए। तो देख सकते हैं टेम्परेचर बी सिक्स पे हमने क्रिएट कर रखा है, और यहाँ पर इंटीजर नहीं जबकि डेटा टाइप रहेगा डबल। और यहाँ यूनिट जो है मैं डिग्री सेंटीग्रेड सिलेक्ट करूँगा। यहाँ मैं ढूंढता हूँ कहाँ पर रख ये, हाँ ये रहा, ये रहा डिग्री सेंटीग्रेड, और वैल्यू जो है वो हंड्रेड तक रखता हूँ मैं। और यहाँ डेसिमल के बाद मुझे एक वैल्यू चाहिए तो मैं हैश डॉट हैश सिलेक्ट किया। डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, वो नो प्रॉब्लम, बस इतना ही सिलेक्ट करके क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरा सात अलग अलग डेटा स्ट्रीम सिलेक्ट हो चुका है। अब सात क्यों लगा है वो हमें आगे प्रोग्राम करते समय पता चलेगा।
तो अब हम जाएंगे सर्च ऑप्शन में और न्यू डिवाइस सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक टेम्पलेट क्रिएट किया, तो फ्रॉम टेम्पलेट को सिलेक्ट करेंगे। अभी हमें हमने एक टेम्पलेट को सिलेक्ट कर किया बनाया था, तो चूज़ टेम्पलेट में जाएंगे और इस smart irrigation system अपना जो टेम्पलेट था वही वाला दिखा रहा है। तो डिवाइस नेम भी वही रखते हैं और क्रिएट करते हैं। अब देखिए क्रिएट करते ही हमें तीन चीज़ें यहाँ पर मिल गई, टेम्पलेट आईडी, टेम्पलेट नेम और ऑथेंटिकेशन टोकन। इन सारी चीज़ों को हमें कॉपी कर लेना है और कॉपी टू क्लिपबोर्ड कर लेंगे। अब देखिए हमें अब आ चुके हैं प्रोग्रामिंग सेक्शन में और यहाँ पे हमें जो दिखाई दे रहा है तीनों सेक्शन, वहीं पे हमें इसको पेस्ट कर लेना है जो अभी थोड़ी देर पहले कॉपी किया था। ये देखिए सब कुछ हमारा ये पेस्ट हो चुका है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं एस एस I D और पासवर्ड, इसको हम एडिट कर लेंगे। जिस वाईफाई से आपको अपना डिवाइस को कनेक्ट करना है उसका एस एस I D और पासवर्ड यहाँ पर लिख लेना है। तो वही मैं यहाँ पर लिख ले रहा हूँ। अगर कोई बात पासवर्ड नहीं है तो उसको आप खाली भी छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर आगे देख रहे हैं, तो अपना जो hardware है वो हम सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी hardware आपने अभी सर्किट के हिसाब से लगाया था उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो मेरा hardware है वो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ बोर्ड में जाएंगे और अगर इस पे E S P thirty two है तो आप E S P thirty two select कर सकते हैं। मैंने E S P eight two seven six में यहाँ पर देख सकते हैं WeMos का दिखा रहा है, WeMos D one R two, उसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा। तो मैंने मेरा सिलेक्शन हो चुका है। कॉम पोर्ट फाइव भी सिलेक्ट हो चुका है। ये देखिए कॉम पोर्ट फाइव में ये दिखा रहा है। बस सारी चीज़ें तो रेडी है। अपलोड करता हूँ इसको अपने बोर्ड में और ये अपलोड हो रहा है। ये देखिए डन कंपाइलिंग लिखा है और अपलोडिंग यहाँ पे डन डन अपलोडिंग, यहाँ मेरा सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। अब हम जाएंगे अपने मोबाइल में। अब देखिए अगर आपके पास कोई राउटर नहीं है तो आप अपने मोबाइल में भी हॉटस्पॉट क्रिएट कर सकते हैं। थोड़ी देर पहले हमने जो S S I D password बताया था वही हॉटस्पॉट हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। अब हम जाएंगे अपने ब्लिंक के ऐप पे और वहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। वही लॉगिन पासवर्ड जो थोड़ी देर पहले हमने अपने डेस्कटॉप में बनाया था अपने ब्राउज़र में, और यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं। उसी देखिए कनेक्ट हो चुका है। अभी ऑफलाइन दिखा रहा है क्योंकि हमारा hardware जो ऑन नहीं था। ये देखिए अभी ये ऑनलाइन हो चुका है। अब देखते हैं इसमें जाएंगे सेटिंग में, ऊपर का जो सेटिंग का बटन है उसमें हम उसको क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए कोई विजेट अब यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है। विजेट जो होता है वो हमें सिलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए बहुत सारा विजेट्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बहुत सारे प्रो वर्जन के लिए हैं जिसके लिए आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक टेम्परेचर के लिए एक ले लिया है और इसका डेटा स्ट्रीम सिलेक्ट करता हूँ। ये देखिए we six में मैंने टेम्परेचर का उस टाइम जो किया था वही वाला यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
और यहाँ पे जाएंगे डिज़ाइन में और यहाँ पे आप उसको लिख सकते हैं टेम्परेचर। ये सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं, कोई भी नाम रख सकते हैं। यहाँ पे हमने टेम्परेचर का कर लिया है। तो यहाँ पे जो गॉज है उसका हम कलर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, ये रेडी हो गया है। एक और लेते हैं विजेट, वही गॉज वाला। अभी लेंगे हम ह्यूमिडिटी के लिए और वैसे ही सिलेक्ट करेंगे और डेटा स्ट्रीम अपना जो ह्यूमिडिटी वाला था वी फाइव में उसको सिलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे उसका नाम भी रख लेते हैं ह्यूमिडिटी। तो दोस्तों ये अभी हम लोग मोबाइल का डैशबोर्ड अभी बना रहे हैं। कलर को भी सिलेक्ट कर लेते हैं। हमें मोबाइल में यूज़ करना है इसलिए मोबाइल का डैशबोर्ड हमें रेडी करना ज़रूरी है। अभी हम एक और विजेट सेलेक्ट करेंगे एलईडी का और डेटा स्ट्रीम सेलेक्ट कर लेंगे मॉइस्चर एलईडी we three जो थोड़ी देर पहले हमने बनाया था। मतलब मॉइस्चर आएगा तो हमारा स्क्रीन में ये मॉइस्चर एलईडी आपको दिखेगा, इंडिकेट करेगा। या नाम लिख लेता हूँ मॉइस्चर एलईडी का, आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं कलर को भी। ये मॉइस्चर का एलईडी बन गया यहाँ पे। एक और इसको साइज को भी थोड़ा मैं एडजस्ट कर लेता हूँ, साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं आप। ये हाँ, एक और एलईडी ले लेते हैं, एलईडी का विजेट और डेटा स्ट्रीम सिलेक्ट करता हूँ मैं। ये नीचे, हाँ ये रेन एलईडी। जब आपका बरसात होगा तो आपका ये रेनफॉल दिखाई देगा, रेनफॉल का एलईडी। ये देखिए एक और रेनफॉल का एलईडी हमने क्रिएट कर लिया है, वी फोर वाला जो था वर्चुअल पिन उसी पे। और एक और एलईडी हम ले लेंगे, डेटा स्ट्रीम सिलेक्ट कर लेते हैं we to pump का एलईडी। जब आपका पंप चालू हो जाएगा तो आपका ये एलईडी इंडिकेट करेगा। यहाँ नाम रख लेता हूँ एलईडी का पंप और कलर भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। कोई भी कलर आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं जो आपको ठीक लगेगा। तो देखिए पंप का भी एलईडी हो गया। और पंप को ऑन और ऑफ करने के लिए भी मुझे बटन चाहिए होगा आगे, तो बटन के लिए मैं विजेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर बटन का है, ये बटन मैंने सिलेक्ट कर लिया है। तो एक तो मैं रखूँगा ऑन का, दूसरा रखूँगा ऑफ का। तो ये इसका साइज़ भी मैंने सिलेक्ट, हाँ ये साइज़ भी सही है। अब ऑफ जो लिखा है उसको मैं जाऊँगा और डेटा स्ट्रीम उसके लिए सिलेक्ट करूँगा। तो ऑन का जो मैंने we zero पे किया था वर्चुअल पिन, उसको मैं रखूँगा पुश टाइप का। पुश जो होता है एक बार पुश बटन टाइप से काम करता है, उसको मैं सिलेक्ट कर लिया है।
और इसको आप मैं नाम रख लेता हूँ। ये अगर मैं इसको छोटा बड़ा भी फ़ॉन्ट को मैं कर सकता हूँ तो आप प्रीव्यू भी देख सकते देख सकते हैं कि आपका बटन कैसा दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे मैं नाम रख लेता हूँ, इसको मैं ऑन के लिए यूज़ कर रहा हूँ। वी ज़ीरो वर्चुअल पिन जो वो ऑन के लिए था, ये देखिए। और एक सिलेक्ट करूँगा बटन, हाँ इसको मैं ऑफ के लिए रखूँगा। इसको मैं पहले क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर सही जगह पे इसको रख लेता हूँ। और यहाँ पे डेटा से सिलेक्ट करूँगा वी वन को। वी वन जो अपना ऑफ के लिए था उसको भी पुश टाइप का बटन रखा हूँ। और यहाँ पे मैं नाम रख लेता हूँ ऑफ, दोनों को मैं ऑफ कर लेता हूँ ताकि बाद में कोई नाम चेंज दिखाई चेंज होता हुआ दिखाई ना दे। तो ये मेरा V zero V one button भी रेडी हो गया। अब पंप को मैं इसको ऊपर ले लेता हूँ, थोड़ा जमा लेता हूँ अपने मोबाइल के डैशबोर्ड को। तो मोबाइल का जो डैशबोर्ड होता है वो आपको अपने हिसाब से अच्छे से सजा लेना है, थोड़ा अरेंजमेंट कर लेना है ताकि आपको सही सही अपनी जगह पे दिखाई दे। ये पंप का जो एलईडी है वो मैं बटन के ठीक ऊपर रखूँगा ताकि बटन को ऑन ऑफ करते हुए दिखाई दे। तो यहाँ पे मैं सेटिंग में जाऊँगा अपने, और यहाँ पे मैं डार्क मोड सिलेक्ट कर सकता हूँ जैसे मैंने थोड़ी देर पहले अपने डेस्कटॉप में किया था। और ये देखिए डार्क मोड में मुझे काफ़ी अच्छे से दिखाई दे रहा है। आप चाहें तो नॉर्मल मोड भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस टाइप से आपको दिखाई देगा। खैर ये अभी तक तो ये ऑनलाइन हुआ नहीं है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो सर्किट डायग्राम हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था उसी के हिसाब से हमने अपना ये फिनिश कर लिया है। सारा सर्किट का सोल्डरिंग वगैरह सब कुछ हमने तैयार कर लिया है और एक बोर्ड के ऊपर हमने इस सबको लगा लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अपना जो बोर्ड है ये अपना WeMos D1 वाला WiFi Board, और उसके साथ साथ यहाँ पर सेंसर्स लगे हैं। जैसे कि ये अपना ये DHT वाला सेंसर है जो ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर को सेंस करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रेनफॉल सेंसर है, जब इसमें रेन ड्रॉप्स गिरेंगे तो ये सेंस करेगा। और वैसे ही यहाँ पे एक soil moisture sensor है। इसका वायर मैंने थोड़ा लंबा कर दिया है ताकि एक गमले में या फील्ड में इसको हम लोग लगा सकें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने एक छोटा सा बटन भी यहाँ पर अटैच कर लिया है। जैसे कि जो पंप है यहाँ पर मैं आप दिखा सकता हूँ कि यहाँ पर एक रिले लगाया है हमने। रिले जो है वो पंप को ऑन और ऑफ करने का काम करेगा। तो अभी हमने इसमें एक कोई पंप नहीं लगाया है क्योंकि वो एसी सप्लाई वाला है। तो अभी मैं सिंपली सिंपली इसको दिखा दे रहा हूँ कि रिले कैसे ऑन ऑफ होगा हमारे IoT सिस्टम में। और इसको हम ग्राउंड पे ऑन ऑफ करने के लिए, मतलब बिना मोबाइल का भी ऑन ऑफ कर सकते हैं इस बटन की सहायता से। लेकिन हमारा जो उद्देश्य है, हमारा जो टारगेट है वो अपना IoT बेस्ड है, मतलब एक मोबाइल से हम लोग मोबाइल के डैशबोर्ड से इसको ऑन और ऑफ करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो चलिए अब इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हॉटस्पॉट मैंने अपने मोबाइल का ऑन कर लिया है ताकि ये उससे कनेक्ट हो सके। तो यहाँ पर मैंने चालू कर लिया है। यहाँ आप देख सकते हैं स्टार्टिंग मैसेज आ रहा है, मैंने जो लिखा था वेलकम मैसेज, और यहाँ कनेक्टिंग वाईफाई लिख रहा है। यहाँ वाईफाई का सर्च कर रहा है। ये देखिए वाईफाई कनेक्टेड सक्सेसफुल। और यहाँ पर आप देख सकते हैं टेम्परेचर दिखाई दे रहा है 31 डिग्री और ह्यूमिडिटी 55%, और सॉइल मॉइस्चर अभी दिखा नहीं रहा है, ऑफ है। और रेन ड्रॉप भी अभी ऑफ है, यानी कि जब इसमें रेन ड्रॉप गिरेंगे तो इसमें ऑन हो जाएगा और सॉइल मॉइस्चर भी दिखाएगा तो वो ऑन हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ अपना एक मोबाइल जिसमें इसका डैशबोर्ड दिखाई दे रहा है, और जो हमने एलसीडी में देखा था वही हमें यहाँ पर भी शो हो रहा है। 32 डिग्री सेंटीग्रेड और 54% इसका वो है सॉइल मॉइस्चर, I am sorry, माफ़ कीजिएगा। और हमारे मोबाइल के डैशबोर्ड में भी वही चीज़ दिखाई दे रहा है जो अभी एलसीडी में हमने देखा। 32 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर है और ह्यूमिडिटी जो है वो 54% है। और यहाँ पर ऑन और ऑफ का जो बटन है वो भी दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पंप को ऑन और ऑफ करके दिखा देता हूँ। अपना जो पंप है इसको अगर मैं ऑन करूँगा यहाँ से अपने मोबाइल से, ये देखिए ऑन हो गया रिले, और इसमें जो एलईडी इंडिकेशन है अपने स्क्रीन में वो भी हरा जल रहा है, ये वाला आप देख सकते हैं। वैसे अगर इसको मैं ऑफ करूँगा तो देखिए रिले भी ऑफ हो गया और थोड़ी देर बाद ये भी ऑफ हो जाएगा, ये देखिए। तो इस तरीके से आप अपने पंप को अपने मोबाइल की सहायता से दूर से ही ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो अभी इसमें कोई भी मॉइस्चर वगैरह दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये अपना देखिए soil moisture sensor है ये। तो अभी तो यहाँ पर मैं कोई गमला वमला या कोई मिट्टी विट्टी नहीं रखा हूँ जिसमें सॉइल का मॉइस्चर दिखा सकूँ। तो अभी मैं आपको यहाँ पर मेरे पास कप में पानी है, तो इसमें एक बार मैं आपको डुबा के दिखाऊंगा। तो अभी मैं इस पर डालता हूँ, ये देखिए सॉइल मॉइस्चर अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑन हो गया है। और यहाँ हम अपने मोबाइल में भी हम देख सकते हैं इस चीज़ को। ये देखिए मॉइस्चर का जो एलईडी है वो दिखाई दे रहा है यहाँ पे। और इसको देखिए अगर मैं जैसे निकाल दूंगा तो सॉइल मॉइस्चर ऑफ हो जा रहा है। तो अभी ये जो है ये है Raindrop Sensor. अभी सॉइल मॉइस्चर जो है अभी मैं इसको निकाल दिया हूँ, ये देखिए इसको निकाल दिया हूँ तो यहाँ पे ऑफ दिखाई दे रहा है। तो अभी Raindrop Sensor है, जब इसमें रेन गिरे, इसमें पानी जब गिरेगा तो यहाँ रेन फॉल जो है वो दिखाएगा, रेन फॉल जो है ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा कुछ पानी का छिड़काव करते हैं।
ये देखिए यहाँ पर रेन फॉल जो है वो ऑन हो गया है। और ये मोबाइल में भी हम देख सकते हैं कि ये देखिए रेन फॉल जो है वो एलईडी जो है जल रहा है, ऑन हो गया है। तो इस तरीके से हम अपने फील्ड का काम जो है दूर से ही कर सकते हैं। कहाँ पर पानी देना है, कहाँ पर नहीं देना है, सारी चीज़ें हम इसमें हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं।
तो दोस्तों हमने मोबाइल का डैशबोर्ड बना लिया था, अभी हम वेब डैशबोर्ड बनाएंगे। ये ज़रूरी नहीं है आप मोबाइल के डैशबोर्ड में ही काम चला सकते हैं, लेकिन वेब डैशबोर्ड होगा तो आप अपने डेस्कटॉप में भी इसको देख सकते हैं, जैसे हमने मोबाइल डैशबोर्ड में देखा था। तो चलिए वैसे ही हम बना लेते हैं अपना मोबाइल वेब डैशबोर्ड। तो गॉज सिलेक्ट कर लेते हैं, गॉज एक होगा अपना टेम्परेचर के लिए, ये अपना सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे सेटिंग का जो दिखाई दे रहा है और सिलेक्ट कर लेंगे अपना डेटा स्ट्रीम। अपना था एक तो टेम्परेचर बी सिक्स वाला था, ओके। और यहाँ पे मैं सेव कर लूँगा इसको। एक और गॉज सिलेक्ट कर लेते हैं ह्यूमिडिटी के लिए, और इसका हम सिलेक्ट कर लेते हैं ये ह्यूमिडिटी डेटा स्ट्रीम। ये देखिए अपना temperature humidity का गॉज दिखाई दे रहा है बी सिक्स और बी फाइव पे। और अब डिस्प्ले जो है एलईडी वाला, वही एलईडी जो अपना मॉइस्चर का दिखाएगा, एक एक रेन का दिखाएगा और एक पंप का दिखाएगा। तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ एक ह्यूमिडिटी का, सॉरी ये अपना मॉइस्चर के लिए हो गया, मॉइस्चर एलईडी का। दूसरा जो है अपना रेन एलईडी का होगा, तो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ ये वाला रेन एलईडी। कलर भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं ताकि आपको पता चले कि कौन सा कलर का दिखा रहा है इंडिकेशन। ये अपना हो गया दो ठो, और एक लगा लेते हैं पंप के लिए, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ये देखिए अपना पंप को सिलेक्ट करते हैं, जब पंप चालू होगा तो ये वाला अपना इंडिकेट करेगा। और नीचे हम रखेंगे ऑन और ऑफ का बटन, तो यहाँ पर देख जाएंगे बटन ऊपर, यहाँ ये स्विच, यहाँ पर नॉर्मल स्विच, नॉर्मल बटन नहीं है, स्विच है ऑन और ऑफ खिसकाने वाला, तो उसको हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर डेटा स्ट्रीम सिलेक्ट कर लेंगे, कोई सा भी एक कर, कर लेते हैं, ये ऑन को कर लेते हैं, इससे भी काम बन जाएगा। तो यहाँ पे भी कलर आप चाहें तो सिलेक्ट कर लेते हैं, और इसको हम कर लेंगे अभी सेव कर लेते हैं इसको अभी।
तो ये अपना ये भी रेडी हो चुका है। और फाइनली हम सेव एंड अप्लाई पे क्लिक करेंगे। ये करना ज़रूरी है, नहीं तो ये सेव नहीं हो पाएगा। ये देखिए सेव एंड अप्लाई कर लेंगे इसको। तो ये अपना रेडी हो चुका है और देखिए ये इंडिकेशन भी शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये ऑनलाइन दिखा रहा है अभी अपना। तो एक बार टेस्ट करके देखते हैं अपना वेब डैशबोर्ड। ये देखिए ये temperature humidity सब दिखा रहा है दिखा रहा है। थोड़ा मॉइस्चर को ऑन करके देखते हैं। ये देखिए मॉइस्चर दिखा रहा है। जैसे मैंने मॉइस्चर पे वहाँ पे अपना सर्किट में थोड़ा सा छेड़छाड़ करता हूँ और वहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी रेन एलईडी के लिए भी किया था, जो रेन, ये दिखाई दे रहा है रेन एलईडी। और यहाँ स्विच से भी मैं अपने पंप को ऑन और ऑफ कर सकता हूँ।
तो आपको ये प्रोजेक्ट कैसा लगा? हमारा ये जो IoT based project है, smart irrigation system cum weather station system, तो आसानी से आप अपने एरिया का temperature, humidity सारी चीज़ें आप देख सकते हैं और साथ साथ इरिगेशन सिस्टम को कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है हमारे इस वीडियो के लिए, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगी है। और अगर आपको कुछ डाउट है तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर पूछ सकते हैं और एक लाइक ज़रूर करेंगे। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.